नमश्कार दोस्तो, RBM Infracon Limited के रिजल्ट आ चुके हैं, दोस्तो ये सारे रिजल्ट हाफ एर एंडिड हैं, प्रेजेंट 6 मन्त के रिजल्ट यहां पर है, एक अप्रेज से लेकर सेप्टेमबर तक के रिजल्ट यहां पर दिखेंगे आपको, और प्रिवेस 6 मन्त के यहां पर यह सिर्फ 23 करोड था, तो 23 करोड से 39 करोड, year in year तो बढ़िया प्रोफोर्मेंस है इंकम में, और अगर प्रिवेस 6 मन्त के साब से देखें तो काफी डाउन इंकम, और नीचे अगर हम एक्पेंस देखें के कंपनी के, तो लास्ट आम कंपनी के एक्पेंस है, साढ़े 22 करो अब 2 करोड 15 लाख नेट प्रोफिट जनरेट किया है, और प्रिवेस 6 मन्त में लगबग 1 करोड, 1 करोड 55 लाख नेट प्रोफिट था, तो year in year और प्रिवेस 6 मन्त के साब से, कंपनी की पर्फुमेंस बहुत बढ़िया है, तो बहुत अच्छे रिजल्ट पेश के कंपनी अबी और अगर हम इसके एक बार फंडामेंटल भी देखें, फिलाल इस कंपनीया शेर 200 पे पे ट्रेड कर रहा है और पांच परसेंट का लोवर सर्केट लगा कल के दिन, और यह एक इंफ्रसक्चर से रिलेटेड ही एक कंपनी है, और अगर हम मार्केट काप देखे तो सिर पहले लोज में थी कंपनी 12 लाग का लोज, फिर लगबग 7 क्रोड का लोज, फिर 2 क्रोड का प्रोफिट, फिर लगबग 7 क्रोड प्रोफिट और फिर लगबग 4 क्रोड का प्रोफिट, 3 क्रोड 71 लाग और अभी भी कंपनी रिजल्ट अच्छा है, तो दोस्तो ठीक है, पर काफी risk ही share है किए कंपनी पहले loss में थे और borrowings इस पे 8 crore निकल के आ रही है और reserves 11 crore के असपास हैं तो दोस्तों काफी risk ही share है अभी आप इसमें 2-3 quarter result लगातार देखे और तभी इसमें सोचना और motors की holding तो ठीक है 72% अब बागी public के पास है तो अभी result तो अच्छे आया है तो कल के दिन शयाद इसमें एक आपको अलकी सी तेजी देखने हो मिल सकते है अगर market का मावल अच्छा रहा तो और बाकी इसमें अगर आप invest करने ही सोचते हो तो एक छोटे amount लगाना और वो भी ज में थोड़ा risk ही शेयर है दोस्तों कि नेनो कैप कंपनी है